Hello friends, welcome to Ssc coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Reasoning के प्रश्नों की। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है क्योंकि सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, यदि four plus two A three बराबर सिक्स, अठारह प्लस सिक्स ए फोर बराबर बारह हो तो चौबीस प्लस थ्री ए सेवन का मान कितना होगा। आपको करना क्या है, चार प्लस दो ए तीन बराबर छः का मान सबसे पहले पता करना है। कैसे करेंगे? आपका four plus two A three बराबर छः के कैसे आएगा, देखिए मैं बताता हूँ कैसे आएगा। अगर आपने इनकी प्रैक्टिस नहीं की तो आपको ये प्रश्न छोड़ने पड़ेंगे एग्जाम में, क्योंकि इनका लॉजिक समझना बहुत ज़रूरी है। फोर ले लिया, यहाँ पर जो प्लस है इसकी जगह अगर मैं डिवाइड ले लूँ, ये दो है, और यहाँ पर जो ए है इसकी जगह मैं गुना ले लूँ और तीन, कितना आएगा देखिए, दो से चार कटेगा दो बार में, डिवाइड का साइन लिया हमने तो डिवाइड करेंगे दो से चार में दो बार में, और दो का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो छः आ जाएगा। सिंपल है, वही लॉजिक यहाँ देखिए, अठारह प्लस सिक्स ए फोर बराबर बारह, यही तो है, बराबर आना चाहिए। तो अठारह लूँगा, प्लस की जगह यहाँ डिवाइड लिया तो मैं यहाँ भी डिवाइड लूँगा सिक्स, ए की जगह गुना लिया तो ए की जगह यहाँ भी गुना चार, अब छः से डिवाइड कीजिए, छः त्रिक का अठारह होता है और तीन गुने चार तीन चौके बारह होता है, तो ये बारह के बराबर आया कि नहीं आया। वही लॉजिक आप यहाँ लगाइए, चौबीस प्लस थ्री ए सेवन बराबर क्या आएगा, नहीं पता, कोई बात नहीं। चौबीस प्लस की जगह क्या लेना है, डिवाइड तीन, और ए की जगह गुना लेना है सेवन, आ जाएगा आंसर। भाई तीन अट्ठे चौबीस कटेगा और आठ सत्ते आठ गुने सात कितना, आठ सत्ते छप्पन होगा। ये आपका आंसर आ गया छप्पन, डी ऑप्शन में मिलेगा। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बताइए, इतना कठिन प्रश्न था, मुझे ये पक्का मालूम है कि देखते ही आप समझ गए होंगे प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है, और कम से कम ट्वेंटी परसेंट बच्चे ही इस प्रश्न को खुद से सॉल्व कर पाए होंगे, ठीक है, बाकी से नहीं हो पाया होगा। लेकिन आप करिए, इनको नहीं करेंगे तो प्रश्न में यही पूछे जा रहे हैं परीक्षा में अब, ठीक है, इनको जरूर से कीजिए, ठीक है, प्रैक्टिस कीजिए खूब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, देखिए दोस्तों इस प्रश्न में क्या हो रहा है, दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा। यहां पर आपको देखिए श्रृंखला दी गई है, इस श्रृंखला में अगला पद क्या होगा ये आपको बताना है, ठीक है। अब देखिए यहां पर देखिए P है, P से क्या है R, भाई पहली संख्या का रिलेशन हम पहली से बनाएंगे, तो P के बाद में क्या दे रखा R, तो P के बाद में आता क्या है दोस्तों, Q आता है, P Q R इस तरीके से होता है, तो Q को छोड़ दिया गया। R के बाद में दोस्तों क्या दे रखा है T, और जबकि R के बाद में आता क्या है S आता है, तो S को छोड़ दिया। तो आप समझ गए कि एक अक्षर को छोड़ के उसके अगला अक्षर लिखा जा रहा है। T के बाद में दोस्तों क्या दे रखा है V, जबकि T के बाद में U आता है आपका, लेकिन T दे रखा है। तो यहां पर भी हम क्या करेंगे, एक अक्षर को छोड़ देंगे, ठीक है, उसके अगला लिखेंगे। V के बाद क्या आता है दोस्तों डब्लू आता है, तो डब्लू को हम छोड़ देंगे और डब्लू के बाद जो आएगा वो से यहाँ पर लिखेंगे। तो डब्लू के बाद एक्स आता है, मैंने एक्स यहाँ पर लिख दिया। ठीक है, इतना समझ में आई बात। अब देखिए आगे चलिए, ओ के बाद में देख रखा है दोस्तों क्या, क्यू, दूसरे का दूसरे से बनाएंगे हम। अब ओ के बाद में दोस्तों क्यू दे रखा है, तो ओ के बाद में अक्षर आपका कौन सा आता है भाई? देखिए आप ए बी सी डी पढ़ते हैं, O P Q R S T, ऐसे तो चलता है। तो ओ के बाद में आता क्या है, पी। भाई ओ के बाद में आता पी है, लेकिन क्यू दे रखा है, तो इसको छोड़ा है कि नहीं छोड़ा? जिस तरीके से यहाँ छोड़ा था उसी तरीके से यहाँ भी छोड़ रहा है। पी को छोड़ दिया गया, एक अक्षर को छोड़ दिया गया। और क्यू के बाद में देखिए दूसरे के यहाँ दूसरे से बनाएंगे, क्यू के बाद में एस दे रखा है, जबकि क्यू के बाद में आर आता है, तो आर को छोड़ा गया, एस को लिखा गया। फिर एस के बाद में यहाँ क्या दे रखा है, यू दे रखा है, जबकि एस के बाद में क्या आता है, टी आता है, तो टी को यहाँ पर छोड़ा गया। ठीक है, यू दे रखा है, और यू के बाद में दोस्तों कौन सा अक्षर आता है, वी आता है, तो वी के बाद छोड़ेंगे। ठीक है, वी को छोड़ेंगे, वी के बाद में जो नेक्स्ट आता है उसे लिखेंगे डब्लू आता है, डब्लू लिख दिया। अब इतना कर लिया आपने, ऑप्शन को मैच कर लीजिए यहीं पर भाई एक्स डब्लू, एक्स डब्लू, भाई देखिए पहली संख्या हमारी ये है, बाद में दूसरी संख्या पता चलेगी। तो हम पहली संख्या को देख रहे हैं, पहली संख्या में एक ही ऑप्शन है जिसमें एक्स डब्ल्यू आ रहा है, तो पहली संख्या हमारी एक्स डब्ल्यू वी हो जाएगी, दूसरी जेड वाई एक्स। इतना ही कर लीजिए, इतने में ही आपको आपका आंसर मिल गया। तो इस तरीके के प्रश्नों की प्रैक्टिस करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताओ। गाजर सब्जी भोजन। देखिए गाजर सब्जी भोजन अगर आप नहीं समझ पाए तो एक उदाहरण देख लीजिए। अगर इसकी जगह पर आपको दिया जाता भारत दिल्ली, भारत दिल्ली, दिल्ली के बाद में दिया जाता इंडिया गेट। ठीक है, अगर इसका आपको रिलेशन बनाना है, इसका वेन डायग्राम बनाना है तो कैसे बनाते आप? गाजर सब्जी भोजन है, उसी तरीके से मैंने एक उदाहरण ले लिया भारत दिल्ली इंडिया गेट। तो देखिए इसका डायग्राम कैसे बनेगा। सबसे पहले तो आपका क्या आएगा, भारत आ जाएगा। और ये जो दिल्ली है ये कहाँ पर है भाई, भारत के अंदर ही तो है, तो भारत के अंदर आपका ये दिल्ली आ गया। भाई बाहर, भारत से बाहर तो है नहीं दिल्ली, भारत के अंदर ही है, तो अंदर दिल्ली आ गया। और देखिए इंडिया गेट, ये इंडिया गेट कहाँ है, दिल्ली के अंदर है कि नहीं है, दिल्ली के अंदर है, तो इंडिया गेट ये दिल्ली के अंदर आ जाएगा। इस तरीके का डायग्राम, बिल्कुल वैसा ही डायग्राम यहाँ बनेगा। देखिए जो भोजन है वो सबसे ऊपर आएगा, क्योंकि भोजन के अंदर ही सब्जी है, गाजर है भाई। ठीक है भाई, भोजन आ गया, भोजन के अंदर क्या है दोस्तों, सब्जी आ जाएगी।
और ये क्या है? गाजर। गाजर कहाँ आएगी? सब्जी के अंदर गाजर आती है, तो गाजर अंदर आ जाएगी सब्जी के। ये आपका आंसर आ गया जो कि पहला ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। तो उम्मीद करूंगा कि प्रश्न सभी को समझ में आ गया, किसी को कोई समस्या नहीं है। अगर आप कहेंगे कि ये गाजर हो गया, ये सब्जी हो गई और ये भोजन हो गया, इस तरीके से आप इस पर टिक कर देंगे, सही करेंगे, तो ये गलत है। जो न्यू स्टूडेंट हैं, जो नए बच्चे हैं, अभी अभी तैयारी करना शुरू किया है, उनके लिए खासकर बता रहा हूँ कि इस तरीके से सॉल्व कीजिए। इसीलिए मैं उस तरीके से बताना पसंद करता हूँ ताकि कितना भी कमज़ोर बच्चा हो उसकी समझ में आ जाए। कितने बच्चे ऐसे हैं जो नए नए तैयारी करना शुरू किए हैं और अभी-अभी सीख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन घंटियां एक साथ आठ बजे बजी थी। भाई तीन घंटियां एक साथ सबसे पहले कब बजी? आठ बजे बजी थी। आठ बजे बजी थी। तीनों घंटियां आठ, दस एवं बीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं। आठ, दस और बीस मिनट, आठ, दस और बीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं। ठीक है, इतना क्लियर है। आठ, दस, बीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं, फिर वे सभी एक साथ कब बजेंगे ये पूछ रहा है। एक साथ आठ, दस, बीस मिनट के अंतराल पर बजती हैं तो एक साथ कब बजेंगी? भाई सभी का एलसीएम ले लीजिए आप। दो से कटाएंगे चार बार में, पाँच बार में, दस बार में, फिर दो से कटाएंगे दो बार में, पाँच और ये पाँच, फिर दो से कटाइए दो, कट गया ये, फिर पाँच से कटा लीजिए, पाँच दूने दस, दूने बीस, दूने चालीस, एलसीएम आ गया आपका चालीस। इसका मतलब ये है कि वो एक साथ चालीस मिनट बाद बजेंगी। तीनों जब बजेंगी तो एक साथ जब भी बजेंगी चालीस मिनट के बाद। सबसे पहले एक साथ वो कब बजी थी? आठ बजे। अब चालीस मिनट के बाद बजेंगी तो आठ बजकर चालीस मिनट पर बजेंगी। अब फिर चालीस मिनट बाद बजेंगी तो कब बजेंगी? आठ बज के चालीस मिनट के बाद। इसमें बीस मिनट जोड़ेंगे नौ बज जाएगा, और बीस और जोड़ेंगे तभी तो चालीस होगा, तो नौ बजकर के बीस मिनट पे बजेंगी। ठीक है, नौ बज के बीस मिनट के बाद में ये तीन बार बज गई। ठीक है, अब नौ बज के बीस मिनट के बाद में फिर चालीस मिनट बाद बजेंगी तो दस बजे बजेंगी। ठीक है, क्लियर है इतना। अब आंसर क्या आ जाएगा? वे फिर सभी एक साथ कब बजेंगी भाई? दस बजे ही तो बजेंगी। पहला ऑप्शन सही हो गया। क्लियर हुई बात। उम्मीद करूंगा कि सभी की समझ में प्रश्न अच्छे से आ गया। यहां पर देखिए आठ बजे बजी थी एक साथ, उसके बाद आठ चालीस पर बजेंगी। अगर प्रश्न में हमारा आठ चालीस का टाइम होता तो वो सही हो जाता, नौ बीस का टाइम हो जाता वो भी सही हो जाता, दस का टाइम है वो भी सही है। ठीक है दोस्तों, ये जितने भी टाइम है सभी सही है, लेकिन ऑप्शन हमें जब तक निकालना है जब तक ऑप्शन ना मैच हो जाए। एक बार निकाल लिया ऑप्शन में नहीं था, दूसरी बार निकाल लिया ऑप्शन में नहीं था, तीसरी बार निकाला तो ऑप्शन में दे रखा, वही आंसर हो गया। समझ में आ गया प्रश्न। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बी बहन है आर की। बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों, ब्लड रिलेशन से है। यहां पर कह रहा है कि जो बी है वो बहन है आर की। देखिए दोस्तों, बी क्या है? बी आपकी आर की बहन है, आर की बहन।
बहन है तो मैं माइनस ले लेता हूँ, ठीक है। फीमेल के लिए क्या करते हैं माइनस, और प्लस ले लेते हैं मैन के लिए, ठीक है। आर की बहन है, बी आर की बहन की एम भाई है। देखिए प्रश्न को पढ़िए, बी बहन है आर की, बी बहन है आर की, एम भाई है आर का, भाई आर का एक भाई भी है एम भाई। प्रश्न को पढ़ा जब हमने अच्छे से तो क्या पता चला कि बी आर की बहन है, भाई बी आर की बहन हो गई और एम भाई है आर का, तो एम आर का भाई हो गया, तो ये तीनों आपस में क्या है, भाई बहन है, ठीक है, ठीक है। अब देखिए यहां पर कह रहा है डी माता है आर की, दोस्तों आर की एक माँ है डी, माँ, ठीक है, आर की। एच पति है डी का, भाई डी का पति है एच, डी का पति है एच, ठीक है, डी का पति है एच, तो पूछ रहा है डी का पति एच है, एच के कितने बच्चे हैं, ठीक है भाई यहां पर कह रहा है एच पति है डी का, एच पति है डी का, एच के कितने बच्चे हैं, इस एच के कितने बच्चे हैं ये पूछ रहा है, बता दीजिए भाई। देखिए डी का पति एच है, ठीक है, अब डी के बच्चे हैं ये तीनों, तो एच के बच्चे भी ये तीनों होंगे, क्यों होंगे? देखिए डी के बच्चे हैं, आर की माँ है डी, जब आर की माँ है तो एम की भी माँ होगी, बी की भी माँ होगी, क्योंकि ये तीनों आपस में भाई बहन हैं। जब आर की माँ डी है तो बी की भी होगी, एम की भी होगी, ठीक है। अब देखिए आर की माँ डी है और डी का पति एच है, तो माँ का पति कौन होगा, पिता, तो आर का पिता एच होगा, तो एम का पिता भी एच और बी का पिता भी एच, तो एच के तीन बच्चे हो जाएंगे, बी आर एम, कितने बच्चे, तीन बच्चे हो जाएंगे, जो कि बी ऑप्शन में दे रखा है। एच के कितने बच्चे हैं भाई, तीन बच्चे हैं, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करूंगा प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी भी कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।